गीता दीदी आपसे मेले में मिलकर बहुत अच्छा लगा मैंने डिजिटल डिवाइसों के बारे में वास्ता में बहुत कुछ सीखा है धन्यवाद रोहन ये मेरे लिए खुशी की बात है मैं जानता हूँ कि इंटरनेट आज कल बहुत उप्योगी है मेरी इच्छा है कि आप मुझे इंटरनेट के विशे में और सिखाने के लिए कुछ और समय निकाले हम मैं देखती हूँ मैं कल खाली हूँ कल मैं तुम्हारे घर जरूर आउंगी और इंटरनेट के बारे में सिखाऊंगी वाँ ये आपकी महानता है निश्चित रूप से मैं अपने घर पर आपका इंतजार करूँगा ठीक है तुकल मिलते हैं हाई दीदी प्रिपे अंदर आईए मैं बहुत कुशी कि आप मेरे घर आईए मैंने वादा किया था अब मुझे अपना कंप्यूटर दिखाओ दीदी आपने खाता कि आज कर लगबग सभी जगा कंप्यूटर का प्योग किया जाता है और यह हमारे जीवन को और असान बना देता है या आप मुझे इंटरनेट की बारे में और अधिक बता सकती है बिल्कुल रोहन मैं तुम्हारी सहायता के लिए आज यहां हूँ पहले मुझे यह समझाने दीजे कि इंटरनेट क्या है इंटरनेट विश्व व्यापी नेटवर्क है जो संसार भर के करोडों कम्प्यूटरों को जोडता है इंटरनेट विश्व भर के लोगों को संचार करने तथा सूचनाओं व आखडों का आदान प्रदान करने की अनुमती देता है इंटरनेट के द्वारा आप कोई सूचना या संदेश सेकिंडों में दुनिया भर में कहीं भी भेज सकते हैं मुझे इंटरनेट के कुछ अनुप्रयोगों के बारे में बताने दीजे इंटरनेट के विभिनिक शेत्रों में अनेकों उप्योग हैं, उनमें कुछ है संचार के मामलों में इंटरनेट का प्रयोग, इमेल के द्वारा संदेश भेजने वप्राप्त करने में होता है इंटरनेट विभिनिक शेत्रों में नौकरी की उपलब्धता के विशे में सूचनाय प्राप्त करने में सहायता प्रदान करता है लोग भावी नौकरी के लिए अपना संक्षिप्त जीवन व्रतांत ओनलाइन भेच सकते हैं दुनिया भर में संग्रहित किताबें वो अन्य अध्यन सामगरी इंटरनेट के माध्यम से आसानी से खोजी जा सकती है नवीनितम, विश्वकोश, ओनलाइन उपलब्द हैं इंटरनेट हमें स्वास्थ है, वो दवाई के क्षेत्र में बहुत जानकारी प्रदान करता है लोग विभिन रोगों के बारे में जान सकते हैं और सहायता प्राप्त कर सकते हैं कोई भी इंटरनेट का प्रयोग परिटन्स थलों के विशे में जानकारी प्राप्त करने में कर सकता है। इसका प्रयोग चुटियों की यात्रा, होटल, ट्रेन वह हवाई जहास के आरक्षन में कराया जा सकता है। इंटरनेट का प्रयोग कर ओनलाइन खरीददारी भी की जा सकती है. मात्र खाते का विवरन उपलब्द कराकर आप लेंदेन कर सकते हैं. आप अपने बिलों का भुकतान वो बैंक संबंधी लेंदेन भी इंटरनेट के द्वारा कर सकते हैं. इंटरनेट जोडने के लिए हमें कुछ यंत्र वर नेटवर्क सेवा प्रदाता की आवश्यक्ता होती है. इंटरनेट जोडने के कुछ तरीके हैं, डायल अप कनेक्शन, एकिकृत डिजिटल सेवा नेटवर्क, इंटरनेट का सीधा उपियोग, डिजिटल सब्सक्राइबर डायल अप कनेक्शन, डायल अप कनेक्शन इंटरनेट को जोडने के लिए टेलिफोन लाइन का प्रयोग करता है, कंप्यूटर मॉडम का प्रयोग करता है और घर की फोन लाइन को इससे जोडता है, इंटरनेट सेवा प्रदाता के मॉडम के लिए एक कॉल की जाएगी और इंटरनेट का उप्योग करने के लिए सक्षम बनाया जाएगा. यह इंटरनेट से जुढने का पहला तरीका है. एकी कृत डिजिटल सेवा नेटवर्क INSDN INSDN डायल अप कनेक्शन की ही तरह है. लेकिन यह डिजिटल फोन लाइन के माध्यम से संपर्क उपलब्ध कराता है. यह इंटरनेट वो फोन के एक ही समय उप्योग करने की अनुमती देता है. इसका प्रयोग करने के लिए आपको एक बाहरी मॉडम की आवश्यक्ता होगी. आइन, एसडी, एन सार्वजनिक टेलीफोन नेटवर्क पर व्यापक बैंडविट्थ के डिजिटल सेवा नेटवर्क प्रसारण को सक्षम बनाता है, जिसका अर्थ है कि एक समय में अधिक डेटा भेजा जा सकता है. इन्टरनेट कनेक्शन को डायल करने या इन्टरनेट में प्रवेश करने अत्वा किसी अन्य नेटवर्क की आवश्यक्ता नहीं होती है. इस तरह प्रस्तावित सेवाएं स्थाई बैंडविट्थ की उपलब्धता वक्कम विलंबता को सुनिश्यत करता है. केबल इन्टरनेट की तरह दीएसल या ब्रॉडबेंड उच्चगती इन्टरनेट सेवाएं प्रदान करता है. दीएसल तकनीक एक ही फोन लाइन पर इन्टरनेट वो बादचीत की सेवाएं बिना किसी एक को काटे एक साथ उप्योग करने की अनुमती देता है. दीएसल इन्टरनेट सेवाओं का प्रयोग मुख्यता, घरों वचोटे व्यापारिक संस्थानों में होता है. दीएसल इन्टरनेट सेवाओं केवल एक छोटे भौतिक दूरी तक ही काम करते हैं और जिन इक्षेत्रों में स्थानिय टेलिफून का बुनियादी धाचा दीएसल तकनीकी को सहारा नहीं देता, वहां काम नहीं करता है. इन्टरनेट से जोडने के लिए आपके कम्प्यूटर में तीन आधार्भूत तत्वों का होना आवश्चक है. मौडम, इन्टरनेट सेवा प्रदाता और ब्राउजर. मौडम एक यंत्र है जो कम्प्यूटर का डाटा प्राप्त करने, वह भीजने की अनुमती प्रदान करता है. यह यंत्र कम्प्यूटर के साथ जोडा जाता है. इन्टरनेट सेवा प्रदाता या ISP एक कम्पनी है जो इन्टरनेट सेवाएं उपलब्ध कराती है. ब्राउजर एक सौफ्ट्वेर है जो की सूचनाओं को खोजता है, प्रस्तुत करता है और संचालित करता है कुछ लोकप्रिय ब्राउजर हैं, मौजीला, फायरफॉक्स, गूगल क्रोम, सफारी मेरे कुछ दोस्तों के पास मुबाइल पर इंटरनेट की सुविधा है कोई मुबाइल पर इंटरनेट की सुविधा कैसे प्राप्ट कर सकता है मुबाइल पर इंटरनेट सुविधा प्राप्ट करने के लिए आपको निम्न चीजों की अवश्यक्ता होती है एक मुबाइल जो इंटरनेट का समर्थन करता हो, एक मुबाइल फोन सेवा जो डेटा संचरन का समर्थन करती हो पोन पर इंटरनेट सेवाएं प्राप्त करने के लिए डेटा सेटिंग के साथ मोबाइल सेवा प्रदाता से खाता 2G, 3G व 4G नेटवर्क का प्रयोग 2G, 3G व 4G में G जेनरेशन अर्थात पीड़ी को दर्शाता है G के पहले की उच्च संख्या, अधिक सूचनाई भेजने, वप्राप्त करने की उच्चक्शमता दर्शाती है अर्थात, तार रहित नेटवर्क के माध्यम से उच्च दक्षता प्राप्त करने की क्शमता 2G नेटवर्क संकीन बैंड नेटवर्क पर आधारित होते हैं सिगनल डिजिटल प्रारूप में संचरित किये जाते हैं जो नाटकिय रूप से कॉल की गुणवत्ता में सुधार वा संचार की जटिलताओं में कमिलाते हैं। 3G तीसरी पीड़ी का मोबाइल नेटवर्क लोकप्रिय हो गया है। इसने उप्योग करताओं को मुबाइल फोन वर टैबलेट पर इंटरनेट प्रयोग करने के योग्य बना दिया है। 3G नेटवर्क पर डेटा संचरन की गती 384 Kbps से 2 Mbps होती है। 3G नेटवर्क पर अधिक डेटा संचरन की अनुमती देता है। अतह यह वाइस और वीडियो कॉल, फाइल संचरन, इंटरनेट सर्फिंग, ऑनलाइन टीवी, उच्च परिभाशा वीडियो, खेल खेलने के लिए सक्षम है। 3G उन उप्योग करताओं के लिए अच्छा विकल्प है, जो हमेशा इंटरनेट से जुड़े रहना चाहते हैं। पोरजी, चौथी पीड़ी का मोबाइल नेटवर्क के बारे में विश्वास किया जाता है कि यह भविश्य में और बहुत सारी मूल्यवर्धित सेवाएं उपलब्ध कराएगा। सभी 3G की सुविधाओं के साथ-साथ यह डेटा संचरन को 1 GBPS से 100 MBPS के मध्य पूर्ण करने वाला माना जाता है। क्या आप मुझे दिखा सकती है कि मेरे मोबाइल में इंटरनेट कैसे सेट किया जा सकता है। बिल्कुल रोहन, मैं तुम्हें बताती हूँ कि कीपैड मोबाइल वो एंडरॉइड मोबाइल में इंटरनेट कैसे सेट करते हैं। सावधानी से निम्नपदों का अनुसरन करो। कीपैड आधारित फोनों में इंटरनेट का प्रेयोग। पहले मैनू का चैन करें। फिर इंटरनेट अब होम पेज खोलने के लिए या तो होम का चैन करें अन्यथा होम स्क्रीन पर शून्य को दबा कर रुकें। आगे वेब पता दर्ज करने के लिए गो टू एड्रेस ढूंडे और पता दर्ज कर ठीक चुने। इसके बाद वेब पता दर्ज करने के लिए पते पर जाने का चैन करें और ठीक चुने। और फिर वेब खोजने के लिए खोज शब्द को दर्ज करें और फिर खोज का चैन करें। सेवा से जुड़ने के बाद आप ब्राउजिंग शुरू कर सकते हैं। Wi-Fi सेटिंग देखने के लिए सेटिंग पर जाएं। सेटिंग वा कनेक्टिविटी का चैन करें, फिर Wi-Fi का चैन करें। जिस कनेक्शन से आप जुड़ना चाहते हैं, उसका चैन करें। यदि आवश्यक हो, तो पास्वर्ट दर्ज करें। Android फोनों में इंटरनेट सेट करने के लिए सबसे पहले Android स्मार्टफून वर टाबलिट की सेटिंग मेनू पर खिसकें। यह किसी Android यंतर पर अप मेन्यू के सेटिंग आइकन के माध्यम से और कभी-कभी नॉटिफिकिशन बार से किया जा सकता है। अब सेटिंग्स मेन्यू में आप बेतार और नेटवर्क सेटिंग्स ढूंडे। ज्यातातर यंतरों में अधिक या अधिक सेटिंग्स जो बटन उपलब्ध हों को चुने। अब यदि आप बेतार्व नेटवर्क सेटिंग्स पर पहुँच जाते हैं, तो आप दो तरीकों से जोड सकते हैं, मोबाइल इंटरनेट, वाइफाई, मोबाइल से इंटरनेट को जोडने के लिए, या तो आप नोटिफिकेशन को नीचे खीच कर मोबाइल डाटा विकल्प चुन सकते हैं, अत्वा आप वाइरलेस और नेटवर्क सेटिंग्स विकल्प में मोर सेटिंग्स विकल्प चुन सकते हैं, उसके बाद मोबाइल नेटवर्क बटन पर क्लिक करें, जहां पर मोबाइल डाटा चेक बॉक्स पर चेक करेंगे, जब उस पर आप क्लिक करेंगे तो आपका फोन मुबाइल इंटरनेट से जुड़ जाएगा एंडुएट फोनों में भी वाइफाई की सुविधा उपलब्ध है दीदी उसे किस प्रकार जुड़ेंगे? बड़े आसानी से मैं तुम्हें दिखाती हूँ कि तुम कैसे वाइफाई सेवाओं से जुड़ोगे सबसे पहले नोटिफिकेशन मेन्यू में उपलब्ध मुबाइल वाइफाई विकल्प को चुनोगे अब आपको उपलब्ध इंटरनेट नेटवर्कों की सूची दिखाई देगी यदि आपके पास वाइफाई नेटवर्क का विकल्प चुना हुआ है तो यह है अपने आप नेटवर्क से जुड़ जाएगा अन्यथा आपको वह वाइफाई नेटवर्क चुनना पड़ेगा जिसे आप जोड़ना चाहते हैं यदि पासवर्ट की आवशक्ता हो तो उसे दर्ज करें और कनेक्ट पर क्लिक करें Mobile Broadband तक्नीक जिसे Wireless Wide Area Network भी कहते हैं जो Mobile Internet से जुड़ने की सुविधा प्रदान करता है Mobile Broadband का प्रयोग करने के लिए आपको एक Data Card और एक Data Plan के साथ Mobile Broadband सुविधा प्रदाता की आवशक्ता होती है आप अपना उपकरण और Data Plan प्राप्त करने के बाद Subscriber Identity Module SIM और SIM के लिए Mobile Broadband सुविधा का चालू होना सुनिश्चित करें जिसके चालू होने की सूचना आपको आपका Mobile प्रचालक अथवा उपकरण विक्रेता देगा प्रथम बार Broadband सुविधा संयोजित करने के लिए निम्नपदों का अनुसरन करें Notification Area में Network आइकॉन पर क्लिक करके Network से जोडने का विकल्प खोलें अपने फोन के Mobile Broadband पर Right क्लिक करें ततपस्चात Connect पर क्लिक करें यदि कहा जाए तो Access Point का नाम या Access String उप्योग करता का नाम वो Password टाइप करें यदि आप किसी Auto Connect सेटिंग को बदलना चाहते हैं तो उसे बदलें फिर जारी रखें पर क्लिक करें Broadband का प्रयोग करके Internet संयोजित करने के लिए Notification Area में Network आइकॉन पर क्लिक करके Network से जोडने का विकल्प खोलें अपने Mobile Broadband के नाम पर क्लिक करें फिर Connect पर क्लिक करें यदि आवश्यक हो तो अपने फोन के Mobile Broadband पिन टाइप करें फिर Enter दबाएं Broadband का प्रयोग करके Internet वियोजित करने के लिए Notification Area में Network आइकॉन पर क्लिक करके Network से जोडने का विकल्प खोलें अपने Mobile Broadband के नाम पर क्लिक करें फिर Disconnect पर क्लिक करें मैंने सुनाए कि कोई भी अपने स्मार्टफोन को लैप्टॉप से जोड सकता है क्या ये सही है दीदी? आप बिलकुल रोहन तुम स्मार्टफोन को लैप्टॉप से जोड सकते हो स्मार्टफोन वो लैप्टॉप को जोडने या टेथरिंग पर आपका स्मार्टफोन वास्तव में Wi-Fi, होट्सपॉट में परिवर्थित हो जाता है जिसे की आपका लैप्टॉप एक्सेस कर सकता है इंड्रोइट फोन टाबलेट को लैप्टॉप से जोडने के लिए निम्न पदों का अनुसरन करें पहले वारलेस और नेटवर्क सेटिंग मेन्यो पर जाएं कुछ फोनों में वारलेस होट्सपॉट बनाने के लिए एप्स मेन्यो में एप होते हैं अब जोडने वाले वहनिये होट्सपॉट या इसी तरह के किसी विकल्प पर क्लिक करें आगे वहनिय होट्सपॉट या इसी तरह के किसी विकल्प को चालू करो और नेटवर्क का नाम सेट करो और अथवा पास्वर्ट सेट करो तब दाएं हाथ पर सबसे नीचे दिये हुए वारलेस नेटवर्क को वारलेस नेटवर्क के माध्यम से अपने लैप्टॉप के नेटवर्क से जोड़े इंटरनेट के बारे में सीखना दिलचस्प नहीं था अब हम लोग मज़िदार गतिविदी में भाग लेंगे दिदी क्या आप जानती है कि हम इंटरनेट पर कुछ जूनते समें हाइपर लिंक के सामने www क्यो लिखते हैं? www का अर्थ वर्ल्ड वाइड वेब होता है वर्ल्ड वाइड वेब? मैंने इसके विशे में बहुत सुना है क्या आप इसके बारे में और बता सकती है? जरूर रोहन मैं बताती हूँ कि वर्ल्ड वाइड वेब क्या है? वर्ल्ड वाइड वेब www वर्ल्ड वाइड वेब का प्रतीक है वर्ल्ड वाइड वेब में वेब उपसमुच्चे है ना कि उसका पर्याय वेब पन्नों से मिलकर बनता है जिन तक वेब ब्राउजर का उपयोग कर पहुचा जा सकता है Telnet, FTP, Internet Jua, Internet Relay Chat, IRC और Email सभी Internet का अंग है लेकिन यह सब World Wide Web का अंग नहीं है Hypertext Transfer Protocol एक विदी है जिसका प्रयोग वेब पन्नों को आपके कम्प्यूटर को स्थानांतरित करने में किया जाता है Hypertext के साथ शब्द या वाक्यांश दूसरी वेब साइट के साथ संपर्क बनाए रख सकते हैं World Wide Web के अंग हैं Web Server, Web Browser, Web Page, Website, Web Address Web Server एक पदती है जो इंटरनेट पर अंतिम उप्योग करता तक विशेवस्तू या सेवाओं को उपलब्ध कराता है Web Servers वे कम्प्यूटर हैं जो वेब पेजों को उपलब्ध कराते हैं प्रतेक Web Server का एक IP, पता वर डोमेन नाम होता है उदाहरन के लिए यदि आप अपने ब्राउजर में दर्श करते हैं कि यह है एक Web Server जिसका डोमेन नाम Google.com को निवेदन भेज देता है Web Browser एक Software अनुप्रयोग है जिनका प्रयोग World Wide Web पर ढूनने, पुनर प्राप्त करने, विशेवस्तूं को प्रदर्शित करने में होता है इसके अतिरिक्त इसमें Web, फोटूएं, वीडियो वा अन्य फाइलें आती है जैसे कि ग्रहक सेवक मॉडल, कंप्यूटर पर चलने वाला Web Browser एक ग्रहक है जो Web Server से संपर्क कर सूचना के लिए निवेदन करता है Web Server सूचनाएं वापस Web Browser को भेज देता है जो परिनामों को कंप्यूटर पर दर्शाता है अत्वा उन डिवाइस पर दिखाता है जो ब्राउजर को सहारा देते है Web Page वह हैं जिनसे World Wide Web बनती है यह दस्तावेज, HTML, Hypertext, Markup, Language भाशा में लिखे जाते हैं और आपके ब्राउजर के दवारा अनुवादित किये जाते है Web Page या तो स्थेतिक अथवा गतिक हो सकते हैं स्थेतिक प्रश्ट प्रतेक बार खोले जाने पर एक ही विशयवस्थू दर्शाते हैं गतिक प्रष्ट प्रतेक बार खोले जाने पर अलग-अलग विश्य वस्तू दश्चाते हैं ये प्रष्ट आदश रूप से भाषा जैसे PHP, Perl, ASP या JSP में लिखे जाते हैं वेबसाइट प्रष्ठों का संकलन है एक वेब पेज एक प्रतक HTML दस्तावेज है वेबसाइट एक दूसरे से संबन्दित प्रष्टों का संकलन है सामाने तर यह या तो एक ही विशे पर या आपस में बहुत ही मिलते जुलते विशे उपर होते हैं वेबसाइट खोलने पर जो पहला पन्ना दिखाई पड़ता है उसे Home Page कहते हैं वेब पता पते की ऐसी पंक्ती है जिसमें Address Protocol, Domain Name तथा File Path होता है सामाने तह इंटरनेट पर इसका प्रयोग वेब प्रष्ट, चित्र या अन्य दस्तावेजों के पते का विशेश उलेख करने के लिए किया जाता है वेब प्राउजर उपियोगी अनुप्रयोग है जो World Wide Web सूचनाओ को ढूंडने के लिए बनाए गए है Download, Bookmark और Password प्रबंधन वेब प्राउजर के सामाने लक्षन है इसमें क्रियाएं जैसे Spelling Check, Search Engine Toolbar, Tabbed Browsing, Advertisement, Filtering और HTML, Access Button, Pop-Up और Blocking होती है अब हम विभिन प्रकार के वेब ब्राउजर के बारे में सीखते हैं विभिन प्रकार के वेब ब्राउजर हैं Internet Explorer, Firefox, Chrome, Opera, Safari Internet Explorer Microsoft द्वारा तयार किया गया और Microsoft Windows के ओरेंटिंग सिस्टम के सहाइक पैकेज के रूप में 1995 में लाया गया यह विश्व भर में सरवादिक प्रयोग होने वाला ब्राउजर है यह ब्राउजर ओन लाइन संचालन अच्छा होने के साथ साथ त्वरित खोज की शंकाओं और गतिमान संरक्षा तकनीक के लिए भी अच्छा है Firefox Mozilla से प्राप्त किया गया ब्राउजर है और वह इंटरनेट पर दूसरा सबसे प्रसिद्ध ब्राउजर है किया आप अपने कम्प्यूटर बर Firefox का प्रयोग नहीं करती है दीदी? हाँ यह वही है जो मैं अपने कम्प्यूटर में प्रयोग कर रही हूँ Google Chrome Google द्वारा विक्सित एक वेब ब्राउजर है यह अतिसुक्ष्म आकृती को परिश्कृत तकनीक के साथ मिलाता है जिससे वेब तेज, सुरक्षित वा आसान हो जाता है ओपरा सॉफ्टवेर ने 1996 में ओपरा ब्राउजर का विकास किया ओपरा अन्य ब्राउजरों से छोटा है और ज्यादतर अन्य ब्राउजरों से बहुत तेज काम करने वाला है यह तेज है और यह कीबोर्ड कई विंडोज जूम फंक्शन्स वा अन्य के साथ आसानी से चलता है यह जावा व जावा रहित दो रूपों में मिलता है इंटरनेट पर आने वाले नए लोगों के लिए आदश ब्राउजर है सफारी ब्राउजर एपल आई एन सी द्वारा विक्सित किया गया है और मैक ओएस एक्स में शामिल है यह सबसे पहले जनवरी 2003 में पब्लिक बीटा के नाम से जारी किया गया था यह वेब ब्राउजर सभी नवी नतम तक्नीकों जैसे XHTML, CSS2 आदी का समर्थन करता है तीधी, अब मुझे दिखाईए कि वेब ब्राउजर कैसे खोले ठीक है रोहन, वेब ब्राउजर खोलने के लिए निम्न पदों का अनुसरन करो स्टार्ट बटन पर क्लिक करो और प्रोग्राम पर जाओ और किसी एक ब्राउजर पर क्लिक करो ब्राउजिंग विंडो दिखेगी सामाने तर वेब ब्राउजर निम्न में विभाजित होते हैं टाइटल बार, वेब पेज व वेब ब्राउजर का नाम दिखाता है. इसमें तीन विंडो बटन होती हैं. मिनिमाईज, रिस्टोर बटन या मैक्सिमाईज और बंद. एड्रेस बार में उस वेब साइट का नाम अथवा URL जिसे आप खोजना चाहते हैं लिखें. इसमें गो या रिफ्रेश और स्टॉप बटन होता है. गो बटन वेब पेज या वेब साइट को लोड करने में आपकी सहायता करता है. रिफ्रेश बटन आपको वेब पेज को पुनह लोड करने में मदद करता है. और स्टॉप बटन एक्स्प्लोरर द्वारा चलाई जा रहे किसी भी अनुप्रयोग को रोकने में मदद करता है. एड्रेस बार के बाई और बैक वो फॉवर्ट बटन होते हैं. ये बटन आपको हाल ही में चलाई गई पीछे की और आगे की वेब साइट पर जाने में मदद करते हैं. मेन्यू बार पर कई विकल्प होते हैं जैसे फाइल, एडिट, व्यू, फेवरिट, टूल्स और हेल्प. वेब पेज क्षेत्र वह क्षेत्र है जहां पर वेब साइट या वेब पेज दिखते हैं. स्टेटस बार वेब साइट वेब पेज की प्रगती या स्थिती के बारे में वेटिंग, लोडिंग या डन दिखा कर बताता है. सर्च इंजिन वह वेबसाइटे हैं जिनका उदेश उस वेबसाइट को ढूंडना है जिसे सूचना पाने के लिए ढूंड रहा है किन्तु उसके पास उस वेबसाइट का विशिष्ट पता उपलब्ध नहीं है कुछ प्रसिद्ध सर्च इंजिन जैसे Google, Yahoo, MSN है गूगल सबसे प्रसिद्ध सर्च इंजिन है SEs वेबसाइट करने के लिए जिन इलेक्ट्रोनिक यंत्रों का प्रयोग करते हैं उन्हें रॉबर्ट या स्पाइडर कहते हैं वह www के साथ मांगी गई सूचना को ढूमने के लिए इंटरनेट में चारों तरफ खूंगते हैं मल्टी या मेटा SE का अर्थ है कि आपके e-word को खोजने में एक से अधिक SEs लगे हैं गूगल और बिंग इसके उदाहरन हैं निर्देशी का वेब साइट की डारेक्टरी का उपयोग करती है जो की हाथों से जाची वह उनमें उपलब्ध सूचना के अनुसार वर्गीकृत की जाती है याहू डारेक्टरी SE का उदाहरन है सर्च इंजन इंटरनेट पर सूचना ढूनने के ओजार हैं सर्च इंजन वेब प्रिष्टों की तरह के हैं और उनको भी वेब ब्राउजर का प्रयोग कर खोलना पड़ता है साधारन ता सर्च इंजन एक शब्द या शब्दों के समूह या विशे पर आधारित होते हैं इन शब्दों या मुहावरों को की वर्ड्स कहते हैं खोज का परिणाम वेब प्रिष्टों का हो सकता है चित्रों, सूचनाओं या अन्य प्रकार की फाइलों का हो सकता है इन सर्च इंजनों का व्यापक रूप से प्रयोग होता है दीदी हम इंटरनेट पर किसी चीज को खोजने के लिए सर्च इंजिन का प्रयोग किस प्रेकार करते हैं? गूगल जोकी सर्वादिक प्रयोग किये जाने वाला सर्च इंजिन है का प्रयोग करते हुए किसी चीज को खोजने के लिए निम्न पदों का अनुसरन करें पहला, वेब ब्राउजर को चालू करें, तब एड्रेस बार या लोकेशन बार पर यह टाइप करें मानिये यदि आप ग्रामीन भारत में स्कूलों की सूचना चाहते हैं, तो नीचे दर्शाय गए कीवर्ड टाइप करें Schools in Rural India अब खोज शुरू करने के लिए सर्च बटन पर क्लिक करें, अत्वा Enter बटन दबाएं दिखाए गए लिंकों की सूची देखें, जिनके साथ प्रतेक वेब साइट का संक्षिप्त विवरन भी दिखेगा सुसंगत लिंक पर क्लिक करें यदि आप किसी और विशे पर सूचना खोजना चाहते हैं, तो सर्च इंजिन के होम पेज पर जाने के लिए बैक बटन पर क्लिक करें अब जो सूचना आप खोजना चाहते हैं, उसके कीवर्ड टाइप करें फिर सर्च बटन पर क्लिक करें विभिन वेबसाइटों के लिंक दिखेंगे सुसंगत लिंक का चैन करें और वांचित सूचना पढ़ें यदि आपको कोई लिंक रोचक लगे और आप उस पर दुबारा जाना चाहते हूं तो उस पेज को आप बुक मार्क बना सकते हैं फिर ब्राउजिंग विंडो से बाहर जाने के लिए आप सबसे उपर दाएकोने पर क्लोज बटन दबाएं अब रोहन, मैं चाहती हूँ कि सर्च इंजन का प्रयोग करने का प्रयास स्वैम करो बिल्कुल, केवल यह बताईए कि क्या खोजना है ठीक है, गूगल का प्रयोग कर ग्रामिन भारत में कम्प्यूटर शिक्षा खोजो अब तुम इंटरनेट के विशे में बहुत कुछ जानते हूँ चलो, अब हम मज़ेदार गतीविधी में भाग लेते हैं प्रतेक प्रश्ण के लिए सही विकल्प चुने सही है, अच्छा प्रयाज सही नहीं है, रिप्या पुनह प्रयाज करें सही है, अच्छा प्रयाज सही है, अच्छा प्रयाज सही है, अच्छा प्रयाज सही है, अच्छा प्रयाज